सभी स्वागत आप सभी का आपका अपने यूट्यूब चैनल ITI daily job update पर। गाइस, अगर आपको पता है कि मैं हमारे चैनल पर हर रोज ITI पास आउट छात्रों के लिए सभी प्रकार की सरकारी भर्तियां, जैसे कि कल एसजेवीएन की तरफ से परमानेंट भर्ती निकल कर आई हुई थी सरकारी, तो उसकी अपडेट मैंने आप लोगों को डाली है। दोस्तों तीन वीडियो हमारे चैनल पर ITI पास आउट छात्रों के लिए सरकारी भर्तियाँ मैं लेकर आता हूँ, जिनमें हम बात करते हैं गवर्नमेंट वैकेंसीज के साथ साथ निकलने वाली सभी प्रकार की अप्रेंटिस भर्तियां, और अप्रेंटिस भर्तियों के साथ अगर किसी बड़ी कंपनी में परमानेंट भर्ती निकल कर आती है तो उसकी भी अपडेट मैं आप लोगों को सबसे पहले प्रोवाइड करता हूं। गाइज अभी फिलहाल जो है DRDO tech यानी कि ITI पास आउट छात्रों के लिए डीआरडीओ के एग्जाम की तारीख आ गई है और आपके जो एग्जाम है छः तारीख से ग्यारह तारीख तक, यानी कि छः जनवरी से ग्यारह जनवरी तक कंडक्ट करवाने वाली हैं डीआरडीओ। इसी समय में ITI पास आउट छात्रों को काफ़ी परेशानी आ रही है, क्योंकि पहले तो एस टी ए बी का एग्ज़ाम हुआ, फिर उसका रिजल्ट आया और वापस से ये लगा कि एस टी ए बी का ही वापस से टायर टू होने वाला है, तो कई छात्रों की ने तैयारी छोड़ दी थी। इसमें ITI ऑल ट्रेड कैंडिडेट के लिए आज मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ। सभी ट्रेड से पास आउट छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाली है, जिसमें होंगे डीआरडीओ से रिलेटेड सभी क्वेश्चंस। आज रात को वापस से वही क्लास लगेगी जो कल लगी थी। उस क्लास में ITI pass out electrician से पास आउट हैं तो भी और किसी और ट्रेड से पास आउट हैं तो भी उस वीडियो को जरूर वॉच करना और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर जरूर कर देना। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अभी सब्सक्राइब कर लो। वीडियो पसंद आता है वीडियो को लाइक करें और टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है गाइस नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर आने वाली हर वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल जाती है। DRDO Ceptam नाइन में जो क्वेश्चंस ITI पास आउट छात्रों के लिए टेक्नीशियन ए एग्जाम में पूछे गए थे वो क्वेश्चन आज मैं आप लोगों को करवाने वाला हूं। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं करेंगे, शॉर्ट एंड स्वीट हमें पढ़ना है जो एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइस देखिएगा, आज हम बात करने वाले हैं DRDO most important questions for all trade. ये क्वेश्चन जो हैं लगभग 10 से 12 क्वेश्चन हम आज यहाँ पर करने वाले हैं और सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होंगे। आपको अपने एग्जाम में दो से तीन क्वेश्चन देखने को यहाँ से मिल जाएंगे इस छोटी सी वीडियो से ही। और ये आज की जो वीडियो है सभी ट्रेड के लिए, यानी कि ITI electrician, diesel mechanic, fitter, turner, machinist, draftsman, COPA, सभी ट्रेड के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगी। सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है कि डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी। तो याद रखिएगा डीआरडीओ की डीआरडीओ की जो स्थापना है उन्नीस सौ अट्ठावन को हुई थी। ये कई बार डीआरडीओ में क्वेश्चन पूछा गया है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कई छात्रों को उन्नीस सौ पचपन इसका ऑप्शन याद रहता है, वो बिल्कुल गलत है, आप उसको भूल जाइएगा। डीआरडीओ की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी। ये मैंने कम्युनिटी टैब में भी क्वेश्चन डाला था, वहाँ पर कई छात्रों ने एक क्वेश्चन गलत कर दिया है। अगला क्वेश्चन है कि डीआरडीओ के संस्थापक कौन थे, आपसे जरूर पूछा जाएगा। रक्षा अनुसंधान एवं विकास स्थापना यानी कि डीआरडीओ का शुभारंभ 1947 से हुआ, 28 दिसंबर अठारह सौ सैंतालीस को। उस समय के ग्वालियर के महाराजा, उस समय ग्वालियर के जो महाराजा थे जीवाजी राव सिंधिया जी ने एक प्रयोगशाला का सृजन किया और इसका नाम पहले रखा था जीवाजी औद्योगिक अनुसंधान प्रयोगशाला, यानी कि जे I R L, ठीक है, जे I R L. ये जो क्वेश्चन मैं आपको करवा रहा हूँ शायद ही कोई करवाएगा और इनमें से हर क्वेश्चन आपके एग्जाम ओरिएंटेड है। <clears throat> तो याद रखिएगा आपसे ये क्वेश्चन भी ज़्यादा पूछा जाएगा कि डीआरडीओ का जो पूर्व नाम है वो क्या था। तो हो सकता है शॉर्ट फॉर्म आपसे पूछे तो जे I R L आपको बतानी है, और फुल फॉर्म पूछे तो बताना जीवाजी औद्योगिक अनुसंधान प्रयोगशाला, जे I R L इसका फुल फॉर्म था। और इसकी स्थापना या इसके संस्थापक कौन थे? तो याद रखिएगा ग्वालियर के महाराजा जीवाजी राव सिंधिया जी ने इसका, आ, इसके संस्थापक थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि डीआरडीओ का उद्देश्य क्या है? तो याद रखिएगा डीआरडीओ अत्याधुनिक और महत्वपूर्ण रक्षा प्रौद्योगिकियों एवं प्रणालियों में आत्मनिर्भरता की स्थिति हासिल करने के लिए भारत को सशक्त बनाने की दृष्टि से कार्य करता है तथा तीनों सेवाओं द्वारा निर्धारित आवश्यकताओं के अनुसार हमारे सशस्त्र बलों को अत्याधुनिक हथियार प्रणालियों और उपकरणों से लैस करता है। यानी कि आप सीधा सीधा इसका आंसर देंगे कि डीआरडीओ क्या काम करता है, तो हमारी जो भी तीनों सेवाएं हैं जल, थल और वायु, इनको हथियार प्रणालियों और उपकरणों को उपलब्ध करवाता है कौन? डीआरडीओ, ठीक है। आगे क्वेश्चन आता है कि भारत में कितने डीआरडीओ केंद्र हैं? तो याद रखिएगा भारत में टोटल बावन प्रयोगशालाएं हैं, इसको ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। अगली बात करें कि डीआरडीओ भारत में कहाँ स्थित है, ये यह क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि डीआरडीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है। याद रखिएगा डीआरडीओ का मुख्यालय है नई दिल्ली। अगर आपके ऑप्शन में सीधा नई दिल्ली आ जाता है तो ठीक है, अदरवाइज आपको फुल फॉर्म के साथ पीछे नई दिल्ली या मुंबई या उड़ीसा इस प्रकार से कुछ दिया होगा। One one zero zero one one इसका यहाँ का पिन कोड है। डीआरडीओ का मुख्यालय डीआरडीओ भवन राजाजी मार्ग नई दिल्ली में स्थित है। अगला क्वेश्चन है डीआरडीओ दिवस कब मनाया गया? तो डीआरडीओ डे जो है एक जनवरी को होता है। यह भी क्वेश्चन आ सकता है कि डीआरडीओ डे आ, किस दिन होता है, तो याद रखिए एक जनवरी को डीआरडीओ दिवस मनाया जाता है। और इस वर्ष यानी कि अभी क्या चल रहा है हमारा दो हज़ार बाईस चल रहा है, इस वर्ष डीआरडीओ का चौंसठवां स्थापना दिवस मनाया गया। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोई नहीं बताएगा, मैं आपसे फिर से कह रहा हूं, सब घुसे पड़े हैं टेक्निकल टेक्निकल। इस छोटी सी वीडियो से आपको दो से तीन क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में सभी ट्रेड के लिए। तो इस बार दो हज़ार बाईस को डीआरडीओ का चौंसठवां स्थापना दिवस मनाया गया और आज से करीब पाँच से छः दिन बाद ही आपका एक जनवरी को ये क्वेश्चन जरूर आएगा। क्यों आएगा याद है आपको क्यों आएगा? दो हज़ार बाईस में चौंसठवां मनाया गया और दो हज़ार तेईस में आपका एग्जाम है वो भी कब, छः से ग्यारह तारीख तक। तो आप जो है अपना डीआरडीओ का पैंसठवां स्थापना दिवस भी मना चुके होंगे। तो आगे क्वेश्चन आने वाला है कि डीआरडीओ का इस वर्ष कौन सा स्थापना दिवस मनाया गया, तो पैंसठवां स्थापना दिवस मनाया गया। डीआरडीओ डे कब होता है? एक जनवरी को डीआरडीओ डे होता है। डीआरडीओ के जो अध्यक्ष थे एक जनवरी दो हज़ार बाईस को वो थे डॉक्टर सतीश जी रेड्डी। यहाँ से एक क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है। आप नीचे कमेंट करेंगे, मैं आपके कमेंट्स को रीड कर रहा हूं। डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, बहुत कंफ्यूजन है, याद रखिएगा। जी सतीश रेड्डी जी नहीं है। जी सतीश रेड्डी जी को अभी कौन सा पदभार है ये भी आप बताएंगे क्या? बताइए, ये भी आप बता सकते हैं। अगर नहीं बता सकते हैं तो मैं आपको बता दूं, डीआरडीओ के जो पूर्व अध्यक्ष थे जी सतीश रेड्डी जी, उनको फिलहाल रक्षा मंत्री का वैज्ञानिक सलाहकार नियुक्त कर दिया गया है। और डीआरडीओ के नए अध्यक्ष किसको बनाया है ये आप कमेंट करेंगे, मैं तो बता ही दूंगा, लेकिन मैं आपसे पूछना चाहता हूं गाइस, डीआरडीओ का आदर्श वाक्य क्या है? तो बलस्य मूलम विज्ञानम, याद रखिएगा डीआरडीओ का आदर्श वाक्य। और हाँ, डीआरडीओ की फुल फॉर्म भी आप लोग यहाँ पर बताइए, डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या है, हिंदी और इंग्लिश में दोनों में आपको याद होना चाहिए, अदरवाइज आप डीआरडीओ का एग्जाम नहीं निकाल सकते अगर आपको इतनी सी चीज़ याद नहीं है। डीआरडीओ के लोगों पे भी हर चीज़ लिखी हुई होती है अगर आप डीआरडीओ की तैयारी कर रहे हैं तो। अगला क्वेश्चन बन सकता है कि डीआरडीओ की प्रथम महिला डायरेक्टर कौन थी? तो सुश्री टेसी थॉमस जो थी वो डीआरडीओ की पहली महिला डायरेक्टर थी। अगला क्वेश्चन आ जाता है कि डीआरडीओ के महानिदेशक कौन है, ये क्वेश्चन भी जरूर पूछा जा सकता है। तो 14 नवंबर 2022 तक उस समय डीआरडीओ के जो महानिदेशक थे वो एम जेड सिद्दीकी। आप लोगों से पुराना भी पूछा जा सकता है, करंट जरूरी नहीं है कि अभी का पूछेंगे। श्री एम जेड सिद्दीकी जी को 14 नवंबर 2022 से डीजी यानी कि एन एस एंड एम के रूप में नियुक्त किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन आपका आ जाता है कि डीआरडीओ की एंटी रेडिएशन मिसाइल का नाम क्या है, ये काफ़ी फेमस क्वेश्चन है। तो रुद्रम वन, ठीक है, रुद्रम वन या रुद्रम फर्स्ट कहो, रुद्रम फर्स्ट अथवा DRDO anti radiation missile, DRDO anti radiation missile रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा विकसित की जा रही एंटी रेडिएशन मिसाइल है। कौन सी? रुद्रम वन। याद रखिएगा यह भारत की पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल है। यह भी पूछा जा सकता है कि डीआरडीओ की एंटी रेडिएशन मिसाइल कौन सी है, तो ये भी कौन सी है? रुद्रम वन है। और पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल कौन सी है, तो ये भी रुद्रम फर्स्ट है, याद रखिएगा। इसके बाद गाइज आज की वीडियो को इतना ही रखते हैं। आप लोगों के लिए क्वेश्चन जो था उसका आंसर आपको कमेंट में पिन कर, कमेंट कर देना। क्वेश्चन है कि डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है, ठीक है, पहला क्वेश्चन है आप लोगों के लिए डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष कौन है। और दूसरा क्वेश्चन आप लोगों के लिए है कि डीआरडीओ की फुल फॉर्म क्या है, इंग्लिश एंड हिंदी में आपको कमेंट करनी है। हम मिलेंगे अगली वीडियो में जो रहेगी ITI ऑल ट्रेड कैंडिडेट के लिए। साथ ही साथ इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से अगर आप पास आउट हैं तो आप लोगों की एक सीरीज चलाई जा रही है, उसमें आप इलेक्ट्रीशियन में प्रीवियस ईयर में आए हुए सभी क्वेश्चन देख सकते हैं। आगे एक और इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं देखूँ अब बोल वो भूल गया कि ऐड गई बोल लास्ट में बोलूँ छूँ मैं मोर बात, पण लास्ट को अच्छो इफेक्ट पड़े जरा, शुरू में तो यूँ सोचे जो तो बेच पाए निकाली।